नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों EPFO SSA 2023 की परीक्षा के लिए जीके और जीए के इम्पॉर्टेंट 30 प्रश्नों की सीरीज़ को जो हमने स्टार्ट किया है, इसका पार्ट नंबर टू यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे। भाग दो में आज हम फिर से 30 सबसे बेहतरीन जो जीके और जीए के प्रश्न बन सकते हैं उनको यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये सिलेबस को एक बार फिर से देख लेते हैं। अगर किसी भी परीक्षा की अच्छे से आपको तैयारी करनी है तो सबसे पहले उस एग्ज़ाम का सिलेबस आपके माइंड में, आपके दिमाग में होना चाहिए। तो यह सिलेबस आपका EPFO SSA 2023 की परीक्षा का है, जिसमें आप देख पा रहे हैं जीके और जीए के 30 प्रश्न जो है आपसे पूछे जाएंगे, जिनका वेटेज रहेगा टोटल 120 मार्क्स का। तो इन्हीं 120 मार्क्स की कंप्लीट तैयारी जो है इस सीरीज़ के माध्यम से हम करवा रहे हैं। इसका पार्ट वन हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। पार्ट टू आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पार्ट टू में हम आज फिर से 30 सबसे बेहतरीन जीके और जीए के प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। इसी तरह से कंप्यूटर के 10 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और कंप्यूटर का कुल वेटेज रहेगा 40 नंबर का। तो कंप्यूटर का भी एक वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो ये दो जीके और जीए और कंप्यूटर की जो कंप्लीट तैयारी है हमारे चैनल के माध्यम से करवाई जाएगी। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? तो डायनामो, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, डायनामो के द्वारा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, प्लासी का जो फेमस युद्ध था यह कब लड़ा गया था? प्लासी का युद्ध जो है बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध लड़ा गया था बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और किसके मध्य? तो अंग्रेजों के मध्य। अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव जो है उस समय अंग्रेजों का सेनापति था। एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, यह जो प्लासी का युद्ध था 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के मध्य। उस समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? इंपॉर्टेंट है बक्सर का युद्ध भी। ये दोनों युद्ध बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आपके EPFO SSA के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो आप याद रखिएगा 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत की तरफ से तीन सेनाओं ने इसमें पार्ट लिया था और यह तीन सेनाओं ने मिलकर जो है अंग्रेजों के विरुद्ध इस युद्ध को लड़ा था। तो भारत की तरफ से ये तीन सेनाएं कौन-कौन सी थी, आइए देख लेते हैं। तो बंगाल के नवाब उस समय, बंगाल का नवाब उस समय कौन था? तो आप याद रखिएगा उस समय, अ, बंगाल का नवाब था मीर कासिम, अवध का नवाब था शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय। इन तीनों की संयुक्त सेनाओं ने मिलकर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ यह बक्सर का युद्ध लड़ा था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इस समय ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो जो था यह ब्रिटिश सेना का सेनापति था। वहीं प्लासी के युद्ध में जो है ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था प्लासी के युद्ध में। और बक्सर के युद्ध में कौन था? तो हेक्टर मुनरो था। तो सेनापति भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। एक तरफ संविधान के इंपॉर्टेंट जो प्रोविजंस है उनको लिखा गया है और एक तरफ उनको किस देश के संविधान से लिया गया वो लिखा गया है। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो न्यायिक पुनर्विलोकन यानी कि जुडिशियल रिव्यू का जो कॉन्सेप्ट हमने किस देश के संविधान से लिया है? तो अमेरिका से, बिल्कुल सही है। प्रस्तावना की जो हमारी भाषा है, जो हमारे प्रियम्बल की लैंग्वेज है, इसको हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है, बिल्कुल सही है। संघात्मक विशेषताओं को हमने लिया है कनाडा के संविधान से। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को हमने कहाँ से लिया है? जो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है इसको हमने जर्मनी से लिया है, जो कि गलत है। जर्मनी से नहीं बल्कि जापान के कॉन्स्टिट्यूशन से, जापान के संविधान से इस प्रावधान को लिया गया है। इस प्रावधान को हम कहते हैं विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं था, जर्मनी की जगह आपका जापान होना चाहिए था। पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है? भारत का जो उत्तर पश्चिम वाला एरिया है उसमें आप देखते होंगे कि ठंडी के मौसम में जो है वर्षा देखने को मिलती है, तो यह किस कारण से वर्षा होती है आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेस्टर्न डिस्टरबेंस के कारण, पश्चिमी विक्षोभ के कारण जो है भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में वर्षा देखने को मिलती है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? वेस्टर्न डिस्टरबेंस यानी कि पश्चिमी विक्षोभ के कारण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा poverty and un British rule in India पुस्तक को लिखा गया था? काफ़ी यह फेमस बुक थी, poverty and un British rule in India. इसी पुस्तक के माध्यम से ही दादा भाई नौरोजी के द्वारा ड्रेन थ्योरी को दिया गया था कि ड्रेन थ्योरी में क्या बताया गया था कि किस प्रकार से भारत का धन जो है ब्रिटेन निष्कासित हो रहा है, इसी बुक के माध्यम से इन्होंने बताया था दादा भाई नौरोजी ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा जो है इस फेम, फेमस पुस्तक को लिखा गया था। दादा भाई नौरोजी को हम grand old man of India के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने इस पुस्तक में बताया है कि भारत का जो धन है किस प्रकार से विदेशों में यानी कि खासकर इंग्लैंड में जा रहा है, निष्कासित हो रहा है, इसी पुस्तक के माध्यम से उन्होंने बताया था। तो आप याद रखिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा? दादा भाई नौरोजी। आइए इनके बारे में कुछ और फैक्ट जान लेते हैं। तो इनको grand old man of India के नाम से जानते हैं। ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले ये पहले भारतीय थे। 1885 में नौरोजी यानी कि दादा भाई नौरोजी बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के उपाध्यक्ष भी बनते हैं। इसके अलावा ये कांग्रेस के जो है तीन बार प्रेसिडेंट भी रहे थे, तीन बार अध्यक्ष भी रहे थे। पहली बार अठारह सौ छियासी में, दूसरी बार अठारह सौ तिरानवे में और तीसरी बार जो है 1906 में, यानी कि ये तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे थे। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? तो दादा भाई नौरोजी की हम बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? काफ़ी सिंपल सा प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टर्की को, जिसका अब नाम हो गया तुर्किये। अब इसका नया नाम क्या हो गया? तो इसको अब हम तुर्किये के नाम से जानते हैं। हाल ही में इसमें जो है भयानक भूकंप आया था तथा भारत ने बचाव कार्य के लिए ऑपरेशन दोस्त भी लॉन्च किया था। टर्की में जो भूकंप आए थे तो बचाव कार्य के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन दोस्त को भी लॉन्च किया गया था टर्की में। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, टर्की यानी कि तुर्किये को यूरोप का मरीज कहा जाता है। अगला प्रश्न है, आज़ादी के पश्चात पहली बार जो डीलिमिटेशन कमीशन है यानी कि जो परिसीमन आयोग है, इसका पहली बार गठन कब किया गया था? आज़ादी के बाद की बात हो रही है, तो आज़ादी के बाद पहली बार डीलिमिटेशन कमीशन का जो गठन है यह उन्नीस सौ बावन में किया गया था, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में। आइए इस प्रश्न के डिटेल को देख लेते हैं, डिटेल बहुत ज़रूरी है आपके एग्जाम के लिए। तो परिसीमन आयोग को हम बाउंड्री कमीशन के नाम से भी जानते हैं। तो पहला फैक्ट आपको याद रखना है कि जो आपका डीलिमिटेशन कमीशन होता है यानी कि जो आपका परिसीमन आयोग होता है, इसको हम बाउंड्री कमीशन के नाम से भी जानते हैं। प्रत्येक जनगणना यानी कि प्रत्येक सेंसस के बाद भारत की संसद के द्वारा संविधान के अनुच्छेद बयासी के तहत एक परिसीमन अधिनियम को लागू किया जाता है। परिसीमन अधिनियम के लागू होने के बाद भारत के राष्ट्रपति के द्वारा परिसीमन आयोग की नियुक्ति की जाती है और यह संस्था या निकाय निर्वाचन आयोग के साथ मिलकर काम करती है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा कि जो आपका डीलिमिटेशन कमीशन होता है, जो आपका परिसीमन आयोग होता है, यह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत के निर्वाचन आयोग के साथ मिलकर काम करता है। परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत जो है पहले परिसीमन आयोग का जो गठन है उन्नीस सौ बावन में किया गया था, दूसरा उन्नीस सौ तिरसठ में किया गया था, तीसरा आपका उन्नीस सौ तिहत्तर में और चौथा आपका दो हज़ार यहाँ पे दो होगा, दो हज़ार दो में होगा। यानी कि अभी तक चार बार जो है डीलिमिटेशन कमीशन का गठन किया गया है। पहली बार उन्नीस सौ बावन में, दूसरी बार उन्नीस सौ तिरसठ में, तीसरी बार उन्नीस सौ तिहत्तर में और चौथी बार आपका दो हज़ार दो में। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की यहाँ पे बात हो रही है, अ, किस आर्टिकल के तहत इनकी नियुक्ति की जाती है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की? तो भारत के जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं, जो भारत के महान्यायवादी होते हैं, इनकी जो नियुक्ति है यह किस आर्टिकल के तहत की जाती है? तो आर्टिकल 76 यानी कि अनुच्छेद 76 के तहत जो है भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है। वर्तमान में भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? तो आर वेंकट मणि, आर वेंकट रमणी। आप याद देखिएगा आर वेंकट रमणी ये वर्तमान में हमारे क्या हैं? तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? तो आप याद रखिएगा, मतदान की जो उम्र थी, जो वोट करने की उम्र थी, उसको 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम जो हमारा था, इसी के तहत मतदान करने की जो उम्र थी उसको घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दिया गया था। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना कि यह जो इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम था यह किस वर्ष में पारित किया गया था, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता है? आपको बताना है कि हमारा देश, हमारा पड़ोसी देश जो भूटान है, इसके साथ हमारा कौन सा राज्य बॉर्डर यानी कि सीमा साझा नहीं करता है। तो आप याद रखिएगा, भूटान के साथ सिक्किम सीमा साझा करता है, असम सीमा साझा करता है, अरुणाचल प्रदेश करता है, लेकिन मेघालय जो है भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल आपके सामने लिखी गई है जिसको आप देख सकते हैं। तो भूटान जो है भारत के साथ 699 किलोमीटर की सीमा को साझा करता है। तो ये फैक्ट पहले आपको याद रखना है। भारत के चार राज्य सिक्किम हो गया, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, ये भूटान के साथ सीमा साझा करते हैं। जो चीज़ यहाँ पे हिंदी में लिखी गई है वही चीज़ यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखी गई है। तो जो लोग हिंदी मीडियम के वो भी देख सकते हैं और जो लोग इंग्लिश मीडियम के हैं वो भी इंग्लिश को देख सकते हैं। इसके बाद अगला है, और एक तरफ आपको वाटरफॉल्स दिए गए हैं, जलप्रपात दिए गए हैं, और एक तरफ वे किस नदी पर अवस्थित हैं वह दिया गया है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो जोग जलप्रपात जिसको हम गरसोप्पा के नाम से भी जानते हैं, यह नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही है। पुनासा जलप्रपात आपका नर्मदा नदी पर नहीं है, बल्कि यह आपको मिलेगा चंबल नदी पर। तो सेकेंड वाला आपका सुमेलित नहीं था। पुनासा जलप्रपात आपको चंबल नदी पर मिलेगा। हुंडरू जलप्रपात आपको झारखंड में स्वर्णरेखा नदी पर मिलेगा और शिव समुद्रम जलप्रपात आपको कावेरी नदी पर मिलेगा। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं था। पुनासा जो जलप्रपात है आपको मिलेगा चंबल नदी पर। तेरहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसको लोकहितवादी के नाम से जाना जाता है? लोकहितवादी के नाम से किसको जाना जाता है? तो आप याद रखिएगा गोपाल हरि देशमुख को। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, राज्यसभा में कार्यवाहियों का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, बहुत बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। तो राज्यसभा में जो भी कार्यवाहियाँ होती हैं उनका संचालन किया जाता है किसके द्वारा? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी कि भारत के उपराष्ट्रपति के द्वारा। तो आप याद देखिएगा जो हमारे देश के उपराष्ट्रपति होते हैं ये पदेन सभापति होते हैं। कहाँ के? तो राज्यसभा के। आप याद देखिएगा राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा।
अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है? आपको बताना है कि जो चुनाव आयोग है यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 324। आप याद देखिएगा, अनुच्छेद 324 के अंतर्गत जो है चुनाव आयोग का गठन किया गया है। तो ऑप्शन आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? ऑस्कर पुरस्कार की यहाँ पे बात हो रही है तो पहली बार ऑस्कर पुरस्कार शुरू किए गए थे उन्नीस सौ उनतीस में, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो है डी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद देखिएगा, 2023 में आपके पंचानवेवें ऑस्कर पुरस्कार वितरित किए गए हैं। तो ऑस्कर पुरस्कार को हम एकेडमिक अवार्ड के नाम से भी जानते हैं। तो आइए इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो 2023 के विनर्स को यहाँ पे देख लीजिए आप, जो भी इंपॉर्टेंट विनर्स बन सकते हैं इन्हीं से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो आप याद देखिएगा 2023 के लिए जो बेस्ट फिल्म का अवार्ड है ऑस्कर में वह दिया गया everything everywhere all at once को। बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब दिया गया मिशेल ईओ को movie everything everywhere all at once के लिए। बेस्ट एक्टर का खिताब दिया गया ब्रेंडन फ्रेसर को the whale movie के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का खिताब दिया गया Daniel Kwan and Daniel Scheinert को मूवी किसके लिए? तो everything everywhere all at once के लिए। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया द एलिफेंट विस्परर्स को, यह भारत की है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का खिताब दिया गया ऑस्कर में नाटू नाटू को। ट्रिपल आर मूवी का यह सॉन्ग है नाटू नाटू, इसको जो है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड दिया गया ऑस्कर अवार्ड 2023 में। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ से एक प्रश्न आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर आपसे पूछा गया है। तो आप याद रखिएगा वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन का मुख्यालय आपको मिलेगा मलेशिया के कुआलालंपुर में, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पृथ्वी के सबसे नज़दीक का ग्रह यानी कि पृथ्वी का सबसे क्लोजेस्ट प्लेनेट आपसे पूछा गया है। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक का ग्रह शुक्र है, यानी कि आपको ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। शुक्र को जो है हम पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहते हैं। शुक्र को सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहा जाता है। यह सबसे चमकीला तारा होता है और सबसे गर्म ग्रह भी आपका शुक्र ही है। तो ये सारे फैक्ट आप याद रखिएगा। तथा सबसे नज़दीक का पृथ्वी का ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ही माना जाता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, दस डिग्री चैनल किसको अलग करता है? तो आप याद रखिएगा दस डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार से अलग करता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, असंगत का आपको मिलान करना है, इसमें से एक जोड़ा जो है गलत दिया गया है, तो उसकी आपको पहचान करनी है। तो आइए आइए इस प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला क्या दिया गया ऑप्शन में, दुनिया का सबसे बड़ा प्राणी कौन सा है? तो आप याद देखिएगा, दुनिया का सबसे बड़ा प्राणी आपको मिलेगा ब्लू व्हेल, बिल्कुल सही है। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा आपको मिलेगा सुंदरवन डेल्टा, तथा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण कौन कौन सी नदियाँ करती हैं? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ मिलके सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं। दुनिया की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील है, जो कि गलत दिया गया है। सुपीरियर झील नहीं होगा बल्कि बैकाल झील होगा दुनिया की सबसे गहरी झील। इस, इसके बाद दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान आपका हो जाएगा सहारा रेगिस्तान। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे सुमेलित नहीं था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पहली लोकसभा का गठन कब किया गया था? तो पहली बार लोकसभा का गठन किया गया था सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत के संविधान के किस संशोधन अधिनियम के तहत पंचायती राज को एक संवैधानिक निकाय बनाया गया था? तो आप याद देखिएगा, पंचायती राज को एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कि एक संवैधानिक निकाय बनाया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, पहला भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? तो आप याद रखिएगा, पहला भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। अब किसको किसको दिया गया था, इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो नाम आपके सामने लिखा गया है। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, हमारे पूर्व प्रेसिडेंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इसके अलावा चंद्रशेखर वेंकट रमन, इन तीन लोगों को जो है उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था पहला। तो नाम आप याद रखिएगा, सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चंद्रशेखर वेंकट रमन, इन तीन लोगों को पहला भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में। अगला प्रश्न है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की यहाँ पे बात हो रही है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1875 में। एशिया का यह सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो आप याद देखिएगा, विश्व पृथ्वी दिवस आपका 22 अप्रैल को मनाया मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं 24 अप्रैल अप्रैल को आपका पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। 1 अप्रैल को आपका वर्ल्ड लेबर डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा 21 जून को आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, गौतम बुद्ध के प्रथम उपदेश के लिए कौन सा प्रतीक चिन्ह प्रयोग में लाया जाता है? तो आपको पता होगा महात्मा बुद्ध यानी कि गौतम बुद्ध की तरह जो पहला उपदेश था वाराणसी के सारनाथ में दिया गया था, तथा इस प्रथम उपदेश के लिए जो है धर्म चक्र यानी कि पहिया का जो प्रतीक है वह प्रयोग में लाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी गई हैं, तो इनके यानी कि गौतम बुद्ध के जीवन से रिलेटेड जो भी घटनाएँ हैं उनके लिए कौन सा प्रतीक चिन्ह प्रयोग में लाया जाता है, सारी चीज़ एक ही जगह पर मेंशन है। तो इनके जन्म के लिए कमल का हम प्रयोग करते हैं। जब इन्होंने गृह त्याग किया था तो गृह त्याग के लिए घोड़ा का इस्तेमाल किया जाता है तथा इनके गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है बौद्ध धर्म में। इसके अलावा ज्ञान प्राप्ति के इनको निर्वाण कहा गया है और जब इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है तो इनके ज्ञान की प्राप्ति के लिए जो प्रतीक चिन्ह है वह पीपल यानी कि बोधि वृक्ष का हम प्रयोग करते हैं। प्रथम उपदेश जब इन्होंने दिया था तो प्रथम उपदेश के लिए धर्मचक्र यानी कि पहिया का प्रतीक चिन्ह प्रयोग में लाया जाता है। इसके अलावा इनकी मृत्यु को हम महापरिनिर्वाण कहते हैं, तो इनकी मृत्यु के लिए जो प्रतीक है वह स्तूप का प्रयोग हम करते हैं। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, दसवें या आखिरी सिख गुरु कौन थे आपसे पूछा गया है, तो आप याद रखिएगा दसवें या आखिरी सिख गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यात्रियों का राजकुमार कहा जाने वाला विदेशी यात्री वेन सॉन्ग किसके शासनकाल में भारत आया हुआ था? तो आप याद देखिएगा पहली चीज़ की वेन सॉन्ग जो है चीन का एक यात्री था। कहाँ का? तो चीन का यह यात्री था। इसको जो है हम प्रिंस ऑफ ट्रेवलर्स यानी कि यात्रियों का राजकुमार भी कहते हैं। और यह किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के। आप याद देखिएगा हर्षवर्धन के शासनकाल में यह भारत आया हुआ था। उनतीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत के वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो आप याद देखिएगा जो फाइनेंस कमीशन है, जो वित्त आयोग है, इसका जो गठन है अनुच्छेद 280 के तहत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। आज के सेशन का लास्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत का सबसे पूर्वी यानी कि सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट आपसे पूछा गया कि कौन सा है। तो मैं आपको चारों बता दे रहा हूँ, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और सबसे अगर उत्तरी पूछ ले तो सबसे उत्तरी आप, आपका हो जाएगा इंदिरा कोल जो है सबसे उत्तरी है, यानी कि जम्मू कश्मीर में है। और सबसे दक्षिणी आपसे पूछ ले तो हो जाएगा इंदिरा पॉइंट जो कि अंडमान में है। गुहार मोती आपका सबसे पश्चिमी है, सबसे पश्चिमी पूछ ले तो ये आपको मिलेगा गुजरात में। और इसके अलावा सबसे पूर्वी आपका कौन सा है? तो सबसे पूर्वी आपका है किबिथू जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? किबिथू जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, भारत का सबसे पूर्वी बिंदु यानी कि ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट कहा जाता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो इस प्रकार से 30 सबसे बेहतरीन प्रश्नों का आज हमने फिर से कवर कर लिया है EPFO SSA 2023 की परीक्षा के लिए। I hope यह सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.